मैं हूँ चैती, मेरी चैनल ek guncha। फ्रेंड्स, कुछ दिन पहले मैंने वीडियो में एक ग्राफ छोड़ा था, कैसे आपके लौकी के प्लांट में आप टू जी थ्री जी करके ज़्यादा से ज़्यादा लौकी ले सकते हैं। और मैं उसमें बताई थी कि मैं प्रैक्टिकली इसको बताऊंगी, दिखाऊंगी आपको। तो आ, मैं आज दिखाने वाली हूँ। थोड़ा सा प्रॉब्लम यही है कि मेरे प्लांट में ज़रा कीड़े लग गए हैं, तो उसको मैं ठीक करूँगी। अभी फ्रूट्स आ रहे हैं तो उसको ठीक करना ही पड़ेगा मुझे। पहले फ्रेंड्स इसका प्रैक्टिकल देख लीजिए। हाँ, ये देखिए मेरा ये प्लांट है और ये चला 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 पांच पत्ते के बाद मैंने यहाँ इसको फर्स्ट, फर्स्ट जी या फर्स्ट जनरेशन कट लगाई थी। और फिर ये देखिए साग चलने लगा, चल चल के जब यहाँ आ गई मैं इसको सेकंड जी कटिंग या टू जी कटिंग लगाई। ठीक है, हर पाँच छः पत्ते के बाद, पाँच छः से बारह पत्ते के बाद अब लगा सकते हो, ये कट लगा सकते हो। ठीक है, ये हो गया two G cut. Two G देख, दिख रहा है ना, हाँ ये two G cut. Two G cut के बाद इसमें सारे मेल फूल ही आ रहे थे, अब झड़ गए हैं, मैंने तो आपको दिखा सकती थी। ये देखिए सारे मेल फूल आ रहे थे। हाँ, और ये देखिए आगे भी जो सब फूल है वो सब मेल है, इसमें लौकी नहीं लगा हुआ है। लेकिन ये टू जी को आगे चलाते हुए मैंने यहाँ पर देखिए, मैंने इसको जैसे ही थ्री जी कटिंग लगा दी। ठीक है, देखिए यहाँ पर मैंने देखिए यहाँ सब जब टू जी चल रहा था, आप देख सकते हो यहाँ देखिए सब मेल फूल आ रहा है, सबके सब ये मेल फ्लावर्स है, इसमें लौकी नहीं होता है।
No text found at that location.
लेकिन जैसे मैंने इसका थ्री जी कटिंग लगा दी, हाँ आपको दिखाऊंगी, देखिए स्पॉट आपको दिख रहा है कि नहीं ठीक से, सही तरीके से। ये देखिए यहाँ पर मैंने इसका थ्री जी या थर्ड जनरेशन का कटिंग जैसे लगाई तो देखिए यहाँ तक, यहाँ तक इसका टू जी आ रहा था, इसीलिए इसमें मेल फ्लावर्स आ रहे हैं। और जैसे ही मैंने यहाँ पर इसका थ्री जी कटिंग लगा दिया या थर्ड जनरेशन कटिंग लगा दी, अब फ्रेंड्स उसका रिजल्ट, आप इमीडिएट रिजल्ट देखिए। यहाँ से जो साग उसका निकला, ये देखिए, ये साग में देखिए हर पत्ते में, मैं बोली थी ना हर पत्ते में बच्चे होंगे, हर पत्ते की गोद में बच्चे होंगे। देखिए अब ये बहुत थोड़ा सा चला है, इसको आगे और चलने दूंगी मैं। देखिए यहाँ देखिए, ये लौकी आपको दिख रहा है ना फूल के साथ, ये फीमेल है। और देखिए ये और एक है फीमेल।
देख रहे हैं ना? दिख रहा है कि नहीं पता हाँ शायद दिख रहा है हाँ देखिए। तो दो पत्ती से देखिए, दो लौकी निकली है। मतलब यहाँ से जो बेल चलेगी ना आगे, यहाँ जो, यहाँ से जो रनर चलेगी, उसमें हर पत्ती में आपको एक एक लौकी होगी। लेकिन आप सारे लौकी के रखोगे तो उसमें से कुछ ख़राब हो जाएँगे और वो झड़ जाएँगे, क्योंकि इतना आ, खाना तो वो उठा के नहीं ले पाएगी, दुबली है <laughs> बेचारे तो ज़्यादा बच्चे भी इसको नहीं होना है तो एक दो अपने हाथ से गिरा निकाल दीजिए, ताकि आगे जो लौकी हो वो हेल्दी हो और फुल फुल ग्रोथ हो उसका, ठीक है। आप खुद देख लीजिए, हर पत्ती में देखिए इसका निकल रहा है एक एक लौकी। हाँ, अभी तो चला नहीं है, ये थोड़ी सी चली है, तो इसी में ही इसका कमाल दिख रहा है आपको, तो है ना। मैंने जो बताई वो सही हुआ कि नहीं? आप फर्स्ट पांच पत्ते के बाद फर्स्ट जी लगाइए, उसके पांच पत्ती के बाद पाँच से बारह मैं बोल रही हूँ, सेकंड जी कटिंग लगाइए, और उसके आगे जो शाख निकलेंगे उसमें आप थर्ड जी कटिंग करके बस चुपचाप रहिए, आगे जो भी होगा वो कमाल ही होगा। मैंने आपका रिज़ल्ट दिखाई ना, यही होगा आपके साथ भी। तो अब डरो नहीं, बस करो, ठीक है। अगर ये इन्फॉर्मेशन आपको अच्छी लगी और सच लगा तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए, मुझे इनकरेज करिए और शेयर भी करिए, क्योंकि हम प्लांट्स को जैसे ही फल आते हैं, फूल आते हैं, हम डरते हैं कहीं कटने काट कट डालने से ये ख़राब ना हो, पर ऐसा नहीं होता है। बस आपको पेशेंस रखना है और सही तरीके से करना है। तो मैंने जो बोला वही होगा, मतलब हर पत्ती के <laughs> गोद में बच्ची होगी, ठीक है। Thank you, thank you for watching. आपने आपका बहुत कीमती समय मुझे दिया और थोड़ा सा कीड़ा लग गया, इसको मैं स्प्रे मंगाई हूँ ऑनलाइन में, स्प्रे के बारे में भी मैं कीड़े बताऊंगी, बहुत काम काम की चीज़ है, उसके बारे में मैं वीडियो डालूंगी मेरे अगले वीडियो के लिए। आप ज़रा वेट करिए, मैं उसमें डालूंगी, मैं क्या डालूंगी, हाँ ठीक है। Thank you for watching.
Stop recording.